हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे किचन में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज अपने किचन बनाने जा रही हूँ बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ही मज़ेदार सूजी टोस्ट या रवा टोस्ट आप कह सकते हैं। शाम के समय बच्चे हो या बड़े सबको ही कुछ चटपटा खाने का मन करता है, तो इस तरह से आप हल्का फुल्का नाश्ता दस मिनट में बना सकते हैं। अगर आपके पास तीन से चार ब्रेड की स्लाइसेज हो और कुछ आधी कटोरी दही और आधी कटोरी सूजी हो तो आप भी बढ़िया सी रेसिपी बना सकते हैं। अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक मैंने दिखा दिया कि आप पर मैंने क्या क्या सब्जियां यूज़ की है। मैंने कॉर्न को उबाल लिया, आपके पास कॉर्न हो तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। और प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची बारीक बारीक कट लिए। मैंने आधी कटोरी सूजी और आधी कटोरी दही ली है। आप चाहें तो दही की जगह पर आ, कम दही का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर थिक दही का यूज़ किया। अच्छे से मिक्स कर लें। फिर उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल लें, अगर आपको बहुत ज़्यादा थिक लगे तो। मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है, आधा कप के करीब। फिर से इसे अच्छे से स्पून की हेल्प से मिक्स कर ले रही हूँ। तो दही और सूजी देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे फटाफट से बना लेते हैं। तो इसमें मैंने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और धनिया पत्ती सब चीज़ें डाल दी। मेरे पास कॉर्न थे तो मैंने कॉर्न डाल दिया। आप चाहें तो गाजर वगैरह या शिमला मिर्च वगैरह भी डाल सकते हैं। बहुत ही झटपट से बन जाता है। बहुत ही ये हेल्दी रेसिपी है, बच्चों को बहुत ही पसंद आती है और बहुत ही झटपट से बनकर तैयार होता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच काली मिर्च नमक और आधा छोटा चम्मच सफ़ेद नमक डाल दिया है। आप चाहे तो चाट मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं, पर इसमें इतनी ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह से इसे बनाना है। बस एक नॉर्मल ब्रेड की स्लाइस को ले लें। इसके इनर कॉर्नर को कट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, बल्कि क्रिस्पी होते तो और भी अच्छे लगते हैं। तो बस इस चम्मच की हेल्प से इस तरह से लेके हमें इसे अच्छे से इसके ऊपर फैला लेना है। आप चाहे तो चाकू की हेल्प से भी फैला सकते हैं, आप जैसे कंफर्टेबल हो उस तरह से आप बना सकते हैं। तो बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है, दस मिनट बनकर जैसे कि मैंने कहा तैयार हो जाती है, बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। चलिए इसे चलते हैं टोस्ट करने के प्रोसेस में। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल पैन ले लिया है, आप चाहें तो तवा भी ले सकते हैं। मैंने नॉनस्टिक पैन लिया है। मैंने थोड़ा सा बस एक चम्मच तेल से ही अच्छे से इसे ग्रीस कर दिया है। बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। बस अब हमें जो ध्यान देने वाली बात है, अब यहाँ पे ध्यान देना है कि हमें इसे डायरेक्ट सीधा ना डालते हुए इस तरह से उल्टा डालना है। बस इस चीज़ को ध्यान देना। फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। लो फ्लेम पर एक एक करके हम सारे जो हमने ये टोस्ट बनाए थे सूजी के उसे रख देंगे। बिल्कुल ये अच्छे से भुन जाएगा। चार से पाँच मिनट लगेंगे। सूजी जब अच्छे से भुन जाएगी तो इसकी अच्छी सी खुशबू आने लगेगी आपको। बस चार से पाँच मिनट के बाद आप चेक करके देख सकते हैं कि आपकी जो टोस्ट अच्छे से सिक गया है नहीं सिक गया है। आ, मैं थोड़ा सा फिर से इसके ऊपर से भी थोड़ा सा ऑयल लगा दूंगी। आप चाहे तो इसकी जगह पर बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
तो इस तरह से बहुत ही झटपट से चार पाँच मिनट में हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। तो बस ध्यान यही रखना है कि मुझे उल्टी साइड से सेकना है। मैं यहाँ पर चम्मच की हेल्प से देख ले रही हूँ। देखिए ये सिक गया ना अच्छे से, बस हमें इतना ही ऐसे ही कलर चाहिए। तो मैं एक एक करके सारे ब्रेड को वापस से पलट देती हूँ और दूसरी साइड से भी बस एक से दो मिनट के लिए सेक लेना है कि इससे दोनों साइड से ही अच्छे से सिक जाए और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। आप चाहें तो बच्चों को टिफ़िन में भी, लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या फिर आप किसी ट्रैवल करने जाएँ तो ट्रैवल में भी इस तरह की रेसिपीज़ को आसानी से बना सकते हैं झटपट से, या बच्चों की कोई पार्टी हो, बर्थडे पार्टी में भी इस तरह की रेसिपीज़ बनाई जा सकती है। तो चलिए देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, बहुत ही हमारे मज़ेदार से सूजी के टोस्ट बनकर तैयार हैं। आप चाहे तो इस तरह से भी खा सकते हैं या फिर आप चाहे तो इसे बीच से कट कर लें। अगर बच्चों को ज़्यादा पसंद हो तो आप जगह पर थोड़ा सा चीज़ भी डाल सकते हैं, उससे बच्चे और खुश होकर खा लेंगे। तो बस इस तरह से मैंने चाकू की हेल्प से इसे बीच से कट कर दिया और टोमेटो केचप के साथ इसे सर्व करें। बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी है और बहुत ही झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। तो आप भी इस सूजी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, Suji Toast को। अगर मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियोज़ को लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.